जी आज हम आए हुए हिसार जिले के बडाला गाँव में और हमारे साथ विजेंद्र कुमार भावी सरपंच हैं। आइए करते हैं इनसे बातचीत। नमस्कार सरपंच जी।
नमस्कार जी, आपके चैनल के सभी दर्शकों को मेरी राम राम।
किन राम राम जी। तो आप भावी सरपंच हो बडाला गाँव से।
हाँ जी, मैं भावी सरपंच का मैं चुनाव लड़ उम्मीदवार हूँ, चुनाव लड़ रहा चुनाव लड़ रहा हूँ।
उम्मीदवार हो हाँ चुनाव उम्मीदवार हो।
वो तो गांव ने फैसला करना है कि सरपंच कौन होगा गांव का।
हाँ जी हाँ जी। जी हाँ जी।
और ये बात भी है कि हम पहले भी सरपंच रहे हैं गांव के 2010 से लेकर के 2015 तक, और, और अभी भी वर्तमान में चुनाव लड़ रहे हैं।
हाँ जी। जी। हाँ जी हाँ जी। किन किन चुनावी मुद्दों को लेकर मैदान में उतरे हो?
मैं जहाँ तक सरपंच का विषय देखता हूँ वो दो भागों में बांट करके देखता हूँ इसको।
हाँ जी हाँ जी।
एक तो गांव में जो विकास का मुद्दा होता है और लोगों की सुविधा का मुद्दा होता है, वो एक पैनल पर मैं रखता हूँ।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी।
दूसरी तरफ सरपंच की जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है वो होती है समाज समाज में सौहार्द, शांति, भाईचारा बनाए रखना।
हम्म।
ये दो मेन विषय होते हैं सरपंच के लिए। और इन्हीं के लिए जो मेरे दिमाग में चीज़ें चलती हैं कि विकास करवाने के लिए हमें सरकार की मदद की ज़रूरत होती है, वहाँ भी सरपंच के अपने टैलेंट की आवश्यकता होती है। और पैसा सरकार को देना होता है, काम सरपंच को करवाना होता है। और इस हालात में काफ़ी लोग सक्षम होते हैं इस चीज़ के लिए।
जी हाँ जी।
वे जैसे सरकार के पास जिस व्यक्ति की ज़्यादा पहुँच हो या कोई व्यक्ति अच्छी तरह से डील करना जानता हो, अधिकारियों को, प्रशासन से अपने गांव का हक लेना जानता हो और सरकार से भी अपना हक लेना जानता हो।
हाँ जी हाँ जी।
और इस प्रकार का काम हमने पूरा 2010 से 2015 तक गांव के लोगों से आप जाकर के बातचीत करोगे तो आपको पता लगेगा कि हमने गांव के हक को पहले भी कभी नहीं मरने दिया था। इस बात का पूर्णतया लोगों को विश्वास है। लेकिन सबसे बड़ी बात जो सरपंच की है ना, वो जो मैं मायने रखता हूँ, उसमें गांव में जो भाईचारा जो बनाए रखना होता है, चाहे वो बिरादरियों का भाईचारा है, चाहे वो गोत का भाईचारा, गोत्र का भाईचारा है, वो सारे का सारा बना रहना चाहिए। कि न्याय की व्यवस्था गांव में होनी चाहिए। किसी भी गरीब आदमी को, कमज़ोर आदमी को, कोई ताकतवर आदमी किसी प्रकार से किसी प्रकार किसी भी प्रकार से वो परेशान ना कर पाए। इन चीज़ों के ऊपर बड़ा ध्यान देना होता है। महिला की सुरक्षा पर बड़ा ध्यान देना होता है। गांव के अंदर सुविधाओं पर बड़ा ध्यान देना होता है। तो ये चीज़ एक, ये एक अलग विषय होता है सरपंच के लिए।
आपका चुनाव चिन्ह क्या है?
मेरा चुनाव चिन्ह ताला चाबी का है।
ताला चाबी।
हाँ जी,
तो ताला चाबी का चुनाव चिन्ह पर वोट मांग रहे हो।
हाँ जी।
तो सबसे पहले हम आपसे पूछना चाहेंगे, जैसे किसानों को लेकर, किसानों को के द्वारा के लिए क्या करवाना चाहोगे आप?
ये एक बड़ी समस्या किसानों के लिए होती है।
जी जी।
जैसे कई बार क्या होता है, सरकार ने जो नियम नियमावली बनाई है, जैसे किसान बीमा की जो नियमावली बनाई है, फसल बीमा, फसल बीमा में क्या होता है कि कहते हैं कि पूरा एरिया में जल भराव होगा तो मिलेगा, पूरे एरिया में बीमारी आएगी तो मिलेगा।
जी।
ये ऐसा नहीं होना चाहिए और इसके लिए सरकार से हम संघर्ष करेंगे। बहुत बड़ी समस्याएं होती हैं। मुआवजा जो है, अधिकारी क्या करते हैं, कुछ लोगों से सेटिंग करके, और जिनके पास है, जिनकी सेटिंग हो जाती है उसको तो दे देते हैं पूरा मुआवजा। और जो आम लोग होते हैं जिनसे उनका कोई संपर्क नहीं हो पाता, उनको यही सौ सौ, दो सौ दो सौ रुपये दे करके और उनको रहने दिया जाता है। वे पिछड़ जाते हैं वो लोग, लेकिन इसकी व्यवस्था की जाएगी। इस पर पूरा ध्यान दिया जाएगा कि चाहे किसी व्यक्ति के किसी अधिकारी से, पटवारी से संपर्क है ना है, समय पर पटवारी, समय पर तहसीलदार उसकी गिरदावरी करे और सबको मुआवजे की राशि जो सरकार के द्वारा प्रति एकड़ अलाट की जाती है उसके हिसाब से जिस परसेंटेज से उस फसल को नुकसान हुआ है वो मुद्दा उठाना सरपंच का काम है और सरकार से ये हक अपने गांव के किसानों को दिलवाना हमारी जिम्मेदारी बनती है।
विजेंद्र जी, बात करते हैं शिक्षा के क्षेत्र की। यदि ग्रामीणों का आशीर्वाद मिलता है, सहयोग मिलता है, तो शिक्षा के क्षेत्र में आपके क्या प्रयास रहेंगे?
अजी शिक्षा के क्षेत्र में मैं शिक्षा से जुड़ा हुआ हूँ। मेरा अपना प्राइवेट स्कूल है 2001 से मैं स्कूल में काम कर रहा हूँ। अच्छे परिणाम लिए, लोगों ने अच्छा आशीर्वाद दिया और उसके क्षेत्र में शिक्षा में क्या क्या कमियाँ हैं ये बड़ा बड़ा मुद्दा है और इसके ऊपर काम करने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है गाँव का पाँच सात करोड़ रुपया लगभग एक साल में प्राइवेट स्कूलों को दे दिया जाता है। मेरा खुद का अपना प्राइवेट स्कूल है, लेकिन मैं उस तरह के प्राइवेट स्कूलों के तरह से तो स्कूल नहीं चलाता हूँ।
बिल्कुल जी, बिल्कुल सर।
गाँव वालों को पता है कि सेवा भाव से स्कूल चलता है।
हम्म,
लेकिन हमारे गांव में दो स्कूल हैं, दो गवर्नमेंट स्कूल, एक गर्ल्स गवर्नमेंट हाई स्कूल है और एक बॉयज़ हाई स्कूल है। दोनों स्कूलों की व्यवस्था को इस प्रकार से मेंटेन करना कि गांव के लोग स्वयं ये महसूस करें कि हम अपने बच्चों को अपने गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाएं, जिस प्रकार से <clears throat> यहाँ व्यवस्था हो। प्राइवेट बड़े जो प्राइवेट स्कूल हैं, क्योंकि सरकार के पास किसी प्रकार की कमी नहीं होती। अगर आपका प्रतिनिधि सही है, अगर आपका सरपंच सही है, वो आपका सबसे बड़ा सेवक है, अगर उसको इन चीज़ों का पता है तो वो निश्चित रूप से आपके स्कूल को की व्यवस्था इस प्रकार की करेगा जो आसपास के क्षेत्र में बड़े से बड़ा प्राइवेट स्कूल कर रहा है।
बिल्कुल ठीक बात, बिल्कुल जी,
और उस क्षेत्र में इस प्रकार से हम व्यवस्था को बनाए रखें। सरकार कह देती है कि भाई टीचर नहीं है, हम उपलब्ध नहीं करवा सकते, वो जिम्मेदारी भी सरपंच निभा सकता है। मुझे मेरे दिमाग में वो चीज़ें, क्योंकि मैंने प्राइवेट स्कूल को मैनेज किया है, तो मैं उसी प्रकार से व्यवस्था।
बिल्कुल सर,
अब आप देखिए, एक बच्चा कम से कम जो प्राइवेट स्कूल में जाते हैं, मैं नहीं मानता कि किसी बच्चे का खर्च जो है वो पच्चीस हज़ार रुपये पर साल से लेकर के, हम अगर हम एल के जी, यू के जी या प्रथम क्लास से ले और यहाँ तक कि चला लाख, डेढ़ लाख, दो लाख तक प्लस टू तक चला जाता है प्रति वर्ष का। अगर उसमें से हम पाँच सौ रुपये महीना बच्चों को फीस दे दें और हमारे पाँच सौ रुपये महीना ज़्यादा नहीं होता है, और हमारे गवर्नमेंट स्कूल में हमारे गांव से ही टैलेंटेड, ये रोजगार भी साथ में आ जाएगा बच्चों को। वहाँ जो पढ़े लिखे हैं, बहुत सारे मैंने देखा हमारे गांव की लड़कियां हैं, महिलाएं हैं, वो एमएससी तक और एमएससी फर्स्ट क्लास तक हायर एजुकेशन से, से क्वालिफाइड हैं, उनको यहाँ जॉब मिल जाए। और हमारे गांव में से कम से कम भी एक हज़ार बच्चों की स्ट्रेंथ, एक हज़ार ग्यारह सौ बच्चों की स्ट्रेंथ गांव की टोटल पढ़ने वाले बच्चों की होती है फर्स्ट से ट्वेल्थ तक।
ट्वेल्थ तक।
हाँ, और उनकी व्यवस्था इन्हीं स्कूलों में कर दी जाए। तो ये एक मुद्दा इस प्रकार से हम शिक्षा पर बड़ा पैसा खर्च हो रहा है, लोग अपना इलाज नहीं करवा पा रहे हैं, शिक्षा पर इतना पैसा खर्च हो रहा है।
बिल्कुल जी।
और यहाँ इस प्रकार से हम स्कूल की दशा को सुधार सकते हैं, गांव के 20-25 नौजवानों को, युवतियों को, महिलाओं को रोजगार दिला सकते हैं।
जनता को क्या संदेश देना चाहोगे?
जनता को संदेश देना चाहेंगे कि अपना प्रतिनिधि सही सुने, अच्छी सोच का सुने, जो सामाजिक सौहार्द को बनाए रखे, जो और गांव में विकास और सुविधाओं को बढ़ा सके। और क्या पीछे उसने इस चीज़ को प्रूव करके प्रूव किया है, तो उस व्यक्ति को आप वोट दें। और मैं कहता हूं हाथ जोड़ करके संपूर्ण गांववासियों से कि 25 तारीख को ताला चाबी का बटन दबा करके और मुझे सफल बनाएं। मैं आपकी सेवा पाँच साल तक।